Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। My name is Neha Verma from Magnet Brains. So students, Magnet Brains एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मींस केजी से क्लास ट्वेल्थ तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। यस स्टूडेंट्स, इसका मतलब यहाँ से पढ़ाई करने का, यहाँ से वीडियो देखने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पढ़ाई। स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं कक्षा चार, क्लास फोर का आपका हिंदी, और आज हम शुरू करेंगे पाठ दो। यस स्टूडेंट्स, पाठ दो जिसका नाम है jaisa sawaal waisa jawaab। माने जैसा सवाल होगा वैसे ही जवाब मिलेगा, है ना मजेदार पाठ का नाम। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ को पढ़ना, jaisa sawaal waisa jawaab। सो स्टूडेंट्स, ये जो पाठ है ये अकबर बादशाह का नाम सुना है आपने? अकबर बादशाह के दरबार की कहानी है और उनके दरबार में उनके एक मंत्री हुआ करते थे जिनका नाम था बीरबल, है ना। और बीरबल को बड़ा बुद्धिमान कहा जाता था क्योंकि वो अकबर बादशाह के यहाँ जो भी कुछ भी कोई भी होता था, किसी भी परेशानी में अकबर बादशाह होते थे, बीरबल को बुलाते थे। बीरबल अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके जल्दी से उसका सोल्यूशन निकाल देते थे, है ना स्टूडेंट्स। तो इस पाठ में भी कुछ ऐसा हमें देखने को सुनने को मिलेगा। तो चलिए पाठ पढ़ते जाते हैं, उसका मतलब भी समझते जाते हैं, है ना स्टूडेंट्स। चलिए, jaisa sawaal waisa jawaab, ठीक है। तो चलिए, बादशाह अकबर क्या है यहाँ पे? बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करता, करता था, ये तो हमें मालूम है। माने जो बादशाह अकबर थे वो उनके मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करते थे क्योंकि वो किसी भी परेशानी में होते थे, बीरबल चुटकियां बजा के उनकी परेशानी दूर कर देते थे, है ना। बीरबल की बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की की भी कुछ नहीं चल पाती थी। माने बीरबल की जो बुद्धि थी, उनकी बुद्धि के आगे बड़े बड़ों माने बड़े बड़े महान पढ़े लिखे लोग, उनकी भी कुछ नहीं चल पाती थी। माने बीरबल इतने बुद्धिमान थे। फिर क्या, इसी कारण कुछ दरबारी बीरबल से जलते थे। दरबारी कौन होते हैं? जो दरबार में अलग-अलग जगह पे बैठे होते हैं। कोई मंत्री होता है, कोई दरबान होता है, कोई लिखा पढ़ी का काम करता है, है ना। तो राजा के दरबार में बहुत व्यक्ति होते हैं। तो क्या होता था, जो बादशाह अकबर थे वो बीरबल को बहुत पसंद करते थे। तो उन इस कारण क्या था, कुछ दरबारी माने कुछ दरबार के लोग बीरबल से जलते थे, माने बिल्कुल पसंद नहीं करते थे बीरबल को, है ना। फिर क्या हुआ, वे बीरबल को मुसीबत में फंसाने के तरीके सोचते रहते थे। अब वो बीरबल को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, तो वो लोग क्या करते थे, बीरबल को मुसीबत में फंसाना माने किसी भी मुसीबत में डालने के नए नए तरीके सोचते थे, है ना।
फिर क्या हुआ? अकबर के एक खास दरबारी, अब अकबर के ही दरबार में एक उनके खास दरबारी थे ख्वाजा सरा। क्या नाम था उनका? ख्वाजा सरा, है ना। इनका नाम था ख्वाजा सरा। और हमने देखा बादशाह अकबर, हमने देखा बीरबल। अभी तक हमने तीन नाम पढ़े हैं इस पाठ में, एक बादशाह अकबर, एक उनके मंत्री बीरबल और उन्हीं के ही दरबार के एक दरबारी ख्वाजा सारा। ठीक है, तो अकबर के एक खास दरबारी ख्वाजा सरा को अपनी विद्या, अपनी विद्या और बुद्धि पर बड़ा अभिमान था, बहुत अभिमान था। तो उन्हीं के दरबार में एक दरबारी थे जिनका नाम था ख्वाजा सरा। क्या नाम था उनका? ख्वाजा सरा, है ना। उन्हें अपनी विद्या माने उन्हें अपनी पढ़ाई लिखाई पर और उनकी बुद्धि पर बड़ा अभिमान था। अभिमान माने घमंड होना, है ना। वो बहुत पढ़े लिखे थे, बहुत बुद्धिमान थे, लेकिन उन्हें इस बात का क्या था? अभिमान था। किसको अभिमान था? ख्वाजा सरा को। ठीक है, फिर क्या, बीरबल को तो वे अपने सामने निरा बालक, माने बीरबल को वो अपने सामने क्या समझते थे? निरा बालक, माने एक बालक, ऐसे ऑर्डिनरी सा बालक, ठीक है, और मूर्ख समझते थे। तो वो अपने आप के बीरबल को क्या समझते थे? एक निरा बालक और मूर्ख। मूर्ख माने जिसमें कुछ अकल नहीं है, कोई बुद्धि नहीं है। हम उसको है ना, कभी आपकी टीचर ने बोला है क्या मूर्ख हो? नहीं बोला होगा, क्योंकि आप सब तो बहुत इंटेलिजेंट हैं, है ना। लेकिन ये जो ख्वाजा सरा थे, ये बीरबल को क्या समझते थे? एक बालक और एक बिल्कुल मूर्ख बालक, ठीक है। लेकिन अपने ही मानने से तो कुछ होता है क्या? कुछ होता नहीं, लेकिन ये वो समझते थे। लेकिन बादशाह अकबर तो बीरबल को बहुत पसंद करते थे, लेकिन वो तो बीरबल को मूर्ख समझते थे बिल्कुल, है ना। चलिए, ये कौन समझता था? ख्वाजा सरा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इतना समझ में आया आप सबको? समझ गए आप? इतना पार्ट समझ में आया? आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, दरबार में बीरबल की ही तूती बोलती। तूती माने कह दो शहनाई या बांसुरी, छोटी सी आवाज करने वाला यंत्र, ठीक है। तो दरबार में बीरबल की ही तूती बोलती, माने दरबार में कुछ दरबारी तो उससे जलते थे, लेकिन बहुत सारे दरबारी, खासकर बादशाह अकबर बीरबल को बहुत पसंद करते थे। तो बीरबल की ही तूती यानी बीरबल का ही बोलबाला होता था। और ख्वाजा साहब की बात ऐसी लगती थी, और ख्वाजा साहब की बात कैसी लगती थी? जैसे नक्कारखाने में तूती की आवाज। नक्कारखाना क्या होता है स्टूडेंट्स? जहां पे बड़े-बड़े नगाड़े बनते हैं। कारखाना माने कोई भी फैक्ट्री जहां पे चीजें बनाई जाती हैं। तो नक कारखाना माने जहां पे बड़े-बड़े बाजे, बड़े-बड़े नगाड़े बनाए जाते हैं, ठीक है। तो उनकी बात कैसी लगती थी कि जैसे नगाड़े बजाने वाले कारखाने में तूती की आवाज, है ना। माने इतने लोग वहां पे बीरबल को पसंद कर रहे हैं, लेकिन ख्वाजा सरा तो उनको, उसको क्या समझ रहे हैं बीरबल को, एकमात्र छोटा सा मूर्ख बालक, है ना। तो उनकी जो बातें हैं वो तूती की आवाज की तरह लगती थी। माने छोटी सी, माने समझो बड़े से कारखाने में एक छोटी सी शहनाई की आवाज, ठीक है। माने बहुत बड़ी जगह में उनकी आवाज की, उनकी बात की कोई बोलबाला नहीं था। बोलबाला दरबार में किसका था? बीरबल का, क्योंकि बादशाह अकबर बीरबल को बहुत पसंद करते थे और बीरबल अपनी बुद्धि से उनकी पर, उनकी हर परेशानी, बादशाह अकबर की हर परेशानी को दूर कर देते थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ख्वाजा साहब की चलती तो वे बीरबल को हिंदुस्तान से निकलवा देते। अगर ख्वाजा साहब की चलती, अगर बादशाह अकबर उनकी बात मानते तो वो बीरबल को क्या करते, हिंदुस्तान से ही निकलवा देते, है ना। लेकिन निकलवाते कैसे? मतलब अगर वो चाहते तो निकलवाते, लेकिन वो निकलवाते कैसे, है ना। एक दिन ख्वाजा ने बीरबल को मूर्ख साबित करने के लिए बहुत सोच विचार कर कुछ मुश्किल प्रश्न सोच लिए। अब वो हमेशा कुछ कुछ सोचते रहते थे कि कैसे बीरबल को सबके सामने बेइज्जत करके हिंदुस्तान से निकलवा दिया जाए। तो उन्होंने एक बार क्या किया कि उन्होंने सोचा आज तो इस बीरबल को मैं मूर्ख साबित ही करूंगा। तो उन्होंने क्या किया, बहुत सोच विचार करके, माने बहुत सोचा और कुछ मुश्किल प्रश्न, बहुत कठिन प्रश्न उन्होंने सोच लिए। ठीक है, फिर क्या हुआ, चलो देखते हैं। इतना समझ गए आप? चलिए, उन्हें विश्वास था, उन्हें पूरा विश्वास था कि बादशाह के उन प्रश्नों को सुनकर बीरबल के छक्के छूट जाएंगे। अब उन्होंने क्या सोचा, मैं जाके बादशाह को बोलता हूं कि बादशाह जी आप ये प्रश्न बीरबल से पूछिए, तो बीरबल क्या होगा, इन प्रश्नों को सुनकर उनके छक्के छूट जाएंगे। छक्के छूटना मतलब हक्का बक्का रह जाना, मतलब कुछ भी समझ में ना आना, छक्के छूट जाना। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप कभी किसी प्रश्न का उत्तर आपको नहीं पता तो है ना आपके छक्के छूट जाएंगे, माने आपको कुछ समझ में ही नहीं आएगा, आप सोचोगे हे भगवान मैं क्या करूं, है ना। तो उसके लिए कौन सी कहावत है, छक्के छूटना। तो उन्होंने क्या सोचा कि प्रश्नों को सुनकर तो बीरबल के छक्के ही छूट जाएंगे और वह लाख कोशिश करके भी संतोषजनक उत्तर नहीं दे पाएगा। क्या बोला कि बहुत कोशिश करेगा बीरबल तो भी संतोषजनक, संतोषजनक मतलब सब बिल्कुल संतोष हो जाए सबको कि ये उत्तर सही है, तो ऐसे उत्तर वो नहीं दे पाएगा। ठीक है, फिर बादशाह मान लेगा कि ख्वाजा सरा के आगे बीरबल कुछ नहीं है। फिर क्या सोचा उन्होंने कि फिर जब वो प्रश्नों के उत्तर नहीं दे पाएगा बीरबल तो बादशाह जी मान जाएंगे कि ख्वाजा सरा के आगे बीरबल कुछ भी नहीं है। ठीक है, इतना समझ गए आप? फिर क्या हुआ? ख्वाजा साहब अचकन और पगड़ी पहनकर, अब ख्वाजा साहब बिल्कुल अचकन पहनकर, अचकन माने लंबा कोट, अचकन और पगड़ी पहनकर, अचकन माने क्या होता है? अ से अचकन हमने पढ़ा है ना बचपन में, तो अचकन माने ऐसा लंबा कोट, तो अचकन और पगड़ी पहनकर दाढ़ी सहलाते हुए, मैंने दाढ़ी को ऐसे छूते हुए अकबर के पास पहुंचे। कहाँ पहुंचे ख्वाजा साहब? अकबर के पास पहुंचे और सिर झुकाकर बोले, और सिर झुकाकर क्या बोले? बीरबल बड़ा बुद्धिमान बनता है। क्या बोले बादशाह से? ये जो बीरबल है ये बड़ा बुद्धिमान बनता है, आप भी उसकी लंबी चौड़ी बातों के धोखे में आ जाते हैं, और वो लंबी चौड़ी जो बातें करता है आप भी उसके धोखे में आ जाते हैं बादशाह। फिर क्या हुआ? मैं चाहता हूं कि आप मेरे तीन सवालों के जवाब, क्या बोले वो बादशाह से? कि आप मेरे तीन सवालों के जवाब पूछकर उसके दिमाग की गहराई नाप ले। दिमाग की गहराई नापने माने वो कितना बुद्धिमान है ये पता कर लीजिए। मैं आपको कुछ प्रश्न देता हूं, आप वो बीरबल से पूछिए और उसकी दिमाग की गहराई नापिए, माने उसकी बुद्धिमानी नापिए। उस नकली अक्ल बहादुर की कलई खुल जाएगी। क्या बोला उन्होंने? उस नकली अक्ल बहादुर माने नकली कम अकल वाला बहादुर की कलई खुल जाएगी। कलई माने पोल खुलना, ठीक है, कलई खुल जाएगी। ख्वाजा के अनुरोध, अनुरोध माने रिक्वेस्ट करना है ना, ख्वाजा के अनुरोध करने पर अकबर ने बीरबल को बुलाया। ख्वाजा साहब ने बहुत बोला कि आप पूछिए पूछिए, तो बादशाह ने बीरबल को बुलाया और उनसे कहा, बीरबल परम ज्ञानी, परम ज्ञानी माने बहुत बड़े ज्ञानी, बुद्धि वाले, पढ़े लिखे, परम ज्ञानी ख्वाजा साहब तुमसे तीस, तीन प्रश्न पूछना चाहते हैं। ख्वाजा साहब क्या चाहते हैं तुमसे? तीन प्रश्न पूछना। क्या तुम उनके उत्तर दे सकोगे? क्या तुम उनके उत्तर दे सकोगे? तो बीरबल ने क्या बोला? बीरबल बोले, जहां पना, जहां पाना, जहां पना माने महाराज को क्या बोलते हैं? जहां पना, जहां पना जरूर दूंगा उत्तर। क्या बोला बीरबल ने? जरूर उत्तर दूंगा। खुशी से पूछे, माने खुश होकर मुझसे सवाल पूछे। ख्वाजा साहब ने अपने तीनों सवाल लिखकर बादशाह को दे दिए। ख्वाजा साहब ने क्या किया? अपने तीनों सवाल एक कागज पे लिख लिए और बादशाह को दे दिए कि लीजिए बादशाह, ये बीरबल से पूछिए। ठीक है स्टूडेंट्स, इतना आप समझ गए। अब क्या हुआ? जो प्रश्न थे वो तो ख्वाजा साहब ने लिखकर बादशाह को दे दिए। अब सुनो, अकबर ने बीरबल से ख्वाजा का पहला प्रश्न पूछा। अब अकबर ने जो पहला प्रश्न था वो पूछा, संसार का केंद्र कहाँ है? संसार का केंद्र कहाँ है? केंद्र मतलब बिंदु, सेंटर पॉइंट, बीच का, है ना, केंद्र। तो संसार का बीच कहाँ है, केंद्र कहाँ है, ठीक है, सेंटर, बीच का हिस्सा कहाँ है। ये संसार माने पूरी दुनिया, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उनका प्रश्न क्या था, इस पूरी दुनिया का बीच का बिंदु कहाँ है, माने केंद्र कहाँ है। तो सुनिए, बीरबल ने तुरंत क्या उत्तर दिया। बीरबल ने तुरंत जमीन पर एक छड़ी गाड़कर, एक छड़ी जमीन पर बीरबल ने यूँ गाड़ दी, ठीक है, और उत्तर दे दिया, यही स्थान चारों ओर से दुनिया के बीचों बीच पड़ता है। क्या किया बीरबल ने? बीरबल तो बड़े बुद्धिमान थे, एक छड़ी ली और यूँ गाड़ दी जमीन पे, और क्या बोला, यही स्थान पूरी दुनिया के बीचों बीच में पड़ता है, है ना। यदि ख्वाजा साहब को विश्वास ना हो, उन्होंने ये भी बोला, यदि ख्वाजा साहब को विश्वास ना हो तो वे फीते से, फीता माने नापने का टेप, इंच टेप, फीते से सारी दुनिया को नाप कर दिखा दे कि मेरी बात गलत है। तो देखो कितने बड़े बुद्धिमान थे। उन्होंने बीच में यूँ छड़ी गाड़ी और क्या बोला, यही बिल्कुल बिल्कुल क्या है, बीच का स्थान है पूरी दुनिया का। और अगर आपको लगता है ख्वाजा साहब की मेरी बात गलत है तो आप पूरी दुनिया नाप लें और बता दें मुझे। लेकिन क्या सोचिए, पूरी दुनिया नापना क्या पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, है ना। तो ये उन्होंने पहले प्रश्न का उत्तर दे दिया, एक छड़ी गाड़ कर ही उत्तर दे दिया। अकबर ने दूसरा प्रश्न किया। अब पहले प्रश्न का उत्तर तो मिल गया, दूसरा प्रश्न क्या किया अकबर ने, आकाश में कितने तारे हैं। सोचो, आकाश में कितने तारे हैं, ये दूसरा प्रश्न किया। अब बीरबल ने क्या उत्तर दिया, बीरबल ने एक भेड़ मंगवाकर कहा, भेड़ माने भेड़ क्या होती है, भेड़ बकरी, शीप, है ना, जिसके भेड़ से क्या निकलता है, ऊन निकलता है, है ना। तो बीरबल ने एक भेड़ मंगवाकर कहा, इस भेड़ के शरीर में जितने बाल हैं, माने इस भेड़ के शरीर में जितने बाल हैं उतने ही तारे आसमान में हैं। है ना मजेदार उत्तर। क्या बोला उन्होंने, इस भेड़ के शरीर में जितने बाल हैं उतने ही तारे आसमान में हैं। ख्वाजा साहब को अगर इसमें संदेह है तो वे बालों को गिनकर तारों की संख्या से तुलना कर लें। क्या बोला बीरबल ने, अगर ख्वाजा साहब को लगता है कि मैं गलत बोल रहा हूं तो वह ये भेड़ के बाल सारे गिन लें और फिर तारे गिने और फिर एक दूसरे को आ, का अनुमान लगा ले कि, कि मैं गलत हूं, है ना। तो ये भी पॉसिबल नहीं है। क्या भेड़ के बाल गिनना पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं है, है ना बीरबल कितने बुद्धिमान। तो चलिए अब बारी आती है तीसरे प्रश्न की। अब अब अकबर ने तीसरा सवाल किया। अब अकबर ने क्या किया, तीसरा सवाल, संसार की आबादी कितनी है? आबादी माने जनसंख्या, कितने लोग। तो इस पूरी दुनिया में, इस पूरे संसार के में कितने लोग हैं, माने कितनी आबादी है, कितने लोग हैं। सोचो प्रश्न।
बीरबल ने कहा, अब बीरबल ने क्या उत्तर दिया? जहांपना, संसार की आबादी पल पल पर घटती और बढ़ती रहती है। माने आबादी तो कभी घट जाती है और कभी बढ़ जाती है। घटती कैसे है? किसी की मृत्यु हो जाती है तो लोग कम हो जाते हैं, कहीं बच्चे पैदा हो जाते हैं तो जनसंख्या बढ़ जाती है, है ना। तो संसार की आबादी पल पल पर माने सेकंड्स में घटती और बढ़ती रहती है, क्योंकि हर पल लोगों को मरना और जीना लगा ही रहता है। माने हर पल या तो लोग मरते रहते हैं या फिर लोग पैदा होते रहते हैं, है ना। तो आबादी क्या होती है? घटती और बढ़ती रहती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसलिए यदि सब लोगों को एक जगह इकट्ठा किया जाए, इसीलिए अगर सब लोगों को, संसार पूरी दुनिया के लोगों को एक जगह इकट्ठा किया जाए तभी उनको गिनकर ठीक ठीक संख्या बताई जा सकती है। लेकिन बीरबल को पता था कि संसार के लोग इकट्ठे एक जगह आ सकते हैं क्या? नहीं आ सकते। तो बादशाह तो बीरबल के उत्तरों से संतुष्ट हो गए। तो बादशाह ने तो जो बीरबल ने जो उत्तर दिए थे उनसे बादशाह तो बिल्कुल संतुष्ट हो गए। लेकिन ख्वाजा साहब नाक भौं सिकोड़ कर, नाक भौं सिकोड़ना माने नाक और भौं ऐसे सिकोड़ कर बोले, ऐसे गोल मोल जवाबों से काम नहीं चलेगा जनाब। वो समझ गए, उन्होंने क्या बोला कि बीरबल ऐसे जो गोल मोल जवाब दे रहे हैं उनसे काम नहीं बनेगा। बीरबल बोले, ऐसे सवालों के ऐसे ही जवाब होते हैं। तो बीरबल क्या बोले, आपने ऐसे गोलमोल सवाल किए तो जवाब भी मैंने आपको गोलमोल दिया, तो ऐसे सवालों के ऐसे ही जवाब होते हैं, है ना। पहले मेरे जवाबों को गलत साबित कीजिए, माने अगर मैंने कुछ गलत बोला है तो आप उसे पहले गलत साबित कीजिए, तब आगे बढ़िए। ठीक है। ख्वाजा साहब से फिर कुछ बोलते ही नहीं बना। अब बताइए, क्या बीरबल के प्रश्नों के उत्तर को ख्वाजा साहब गलत साबित कर सकते थे? बिल्कुल नहीं कर सकते थे, तो वो चुपचाप ही रह गए, है ना स्टूडेंट्स। तो ये था हमारा पाठ, jaisa sawaal waisa jawaab. तो समझे आप, जैसे जैसे ख्वाजा साहब ने सवाल किए थे गोल मोल, वैसे ही बीरबल ने अपनी बुद्धि का प्रयोग करके बिल्कुल उनको सटीक जवाब दिए, है ना। तो क्या था पहला सवाल, जवाब के पहला प्रश्न क्या था? संसार का केंद्र क्या है? बीरबल ने क्या किया, एक छड़ी जमीन में गाड़ी और बोला यही केंद्र है, साबित करना है तो पूरी दुनिया को नाप लो, है ना। दूसरा प्रश्न क्या था, आसमान में कितने तारे हैं? बीरबल एक भेड़ ले आए और कहा जितने भेड़ के बाल हैं उतने आसमान में तारे हैं, गलत साबित करना है तो बाल गिन लो। तीसरा प्रश्न क्या था, संसार की आबादी कितनी है? बीरबल ने क्या बोला, आबादी तो घटती और बढ़ती रहती है, तो अगर आबादी आपको सही गणना करनी है पूरे संसार के लोगों को एक जगह इकट्ठा करो और गिन लो। तो क्या ये पॉसिबल था? बिल्कुल पॉसिबल नहीं था। इसीलिए ये पाठ है jaisa sawaal waisa jawaab, है ना। बहुत मजेदार पाठ स्टूडेंट्स।
यस, तो हमारा जो अभ्यास है वो शुरू होता है प्रश्न उत्तर के साथ। ठीक है, तुम्हारी बात। अब यहाँ पे आपको अपने हिसाब से उत्तर देना है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए प्रश्न एक देखते हैं। क्या है हमारा प्रश्न का? ख्वाजा सरा के तीनों सवालों का क्या कोई और जवाब हो सकता है? ख्वाजा सरा ने जो तीन सवाल किए थे, क्या उसका बीरबल के जवाब के अलावा कोई और जवाब हो सकता है क्या? अपने मन से सोचकर लिखो। ठीक है, आपको अपने मन से सोचकर लिखना है, लेकिन यहाँ पे नेहा मैम आपकी हेल्प कर रही हैं, आपको उत्तर दे रही हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए तो इसका उत्तर क्या होता है? ख्वाजा सरा का पहला सवाल क्या था बताइए, सोचिए, पहला सवाल क्या था? संसार का केंद्र बिंदु क्या है? ठीक है, तो यहाँ पे संसार का केंद्र कहाँ है, माने संसार का जो बीच का हिस्सा होता है वो कहाँ है? तो बीरबल ने क्या उत्तर दिया था, याद आया आपको? बीरबल ने एक छड़ी ली और बीच में गड़ा दी और क्या बोला, यही पूरे दुनिया का केंद्र है। ठीक है, लेकिन आपका जवाब क्या हो सकता है? दूसरा जवाब, ख्वाजा सरा का पहला सवाल तो ये था, संसार का केंद्र क्या है। इसका दूसरा जवाब हो सकता है, जो दूसरा जवाब है वो क्या हो सकता है? आप जिस स्थान पर खड़े हैं, आप जिस स्थान पर खड़े हैं वही संसार का केंद्र है, है ना? ये दूसरा जवाब हो सकता है। बीरबल ने छड़ी गाड़ी थी, अगर हम छड़ी ना गाड़े तो हम क्या बोल सकते हैं? हम जहां खड़े हैं वही संसार का केंद्र हो सकता है। ठीक है ना उत्तर? चलिए आगे देखते हैं। यस, तो दूसरा प्रश्न क्या था ख्वाजा सरा का? आकाश में कितने तारे हैं, ये प्रश्न था। आकाश में कितने तारे हैं? बीरबल ने क्या उत्तर दिया था? बीरबल एक भेड़ लेके आए थे और उन्होंने क्या कहा था? इस भेड़ के ऊपर जितने बाल हैं उतने ही आसमान में तारे हैं। ठीक है, हम क्या उत्तर दे सकते हैं? हम इसका दूसरा जवाब ये दे सकते हैं, आकाश में उतने ही तारे हैं जितने आपके सिर में बाल हैं। तो हम भेड़ के बालों को ना गिने, हम अपने बालों का बता दें कि जितने बाल हमारे सिर में हैं उतने ही आसमान में तारे हैं। है ना मजेदार जवाब? तीसरा प्रश्न सुनिए, उनका तीसरा प्रश्न क्या था? संसार की आबादी कितनी है, है ना, कितनी आबादी, कितने लोग हैं पूरे संसार में। बीरबल ने क्या उत्तर दिया था? बीरबल ने कहा था कि संसार में लोग घटते और बढ़ते रहते हैं, इसलिए संसार के सारे लोगों को एक जगह इकट्ठा करें और फिर उनकी गिनती करें, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं था। हम इसका दूसरा जवाब क्या दे सकते हैं? ख्वाजा साहब पहले संसार के सभी लोगों को इकट्ठा करें, फिर हम गिनकर आबादी बता देंगे। हम ये नहीं बोलेंगे कि घटती और बढ़ती रहती है, हम क्या बोलेंगे, पहले आप उनको इकट्ठा कर लीजिए, कहीं पे भी इकट्ठा कर लीजिए, और हम फिर उनको गिन के आपको बता देंगे कि कितनी संसार की आबादी है, है ना। तो ये तीनों प्रश्न के दूसरे जवाब हो सकते हैं। ठीक है, तो ये आप अपनी नोटबुक्स में लिख लीजिए। राइट स्टूडेंट्स, चलिए आगे बढ़ते हैं।
यस, तो हमारा ख जो प्रश्न है वो क्या है? अगर तुम ख्वाजा सरा की जगह पर होते। अब यहाँ पे सब कुछ आपको अपने हिसाब से उत्तर देना है स्टूडेंट्स। अगर तुम ख्वाजा सरा की जगह पर होते तो बीरबल को हराने के लिए कौन-कौन से सवाल पूछते? मान लीजिए अगर आप होते ख्वाजा सरा की जगह और आप बीरबल से जलते तो आप बीरबल से कौन-कौन से सवाल पूछते? तो देखिए हमने क्या पूछे हैं। अगर मैं ख्वाजा, उत्तर क्या होगा? अगर मैं ख्वाजा, क्योंकि स्टूडेंट्स जब भी हम उत्तर देते हैं तो हम थोड़ा सा प्रश्न में से लेते हैं एक सही उत्तर देने के लिए, ठीक है। अगर मैं ख्वाजा सरा की जगह पर होता तो बीरबल को हराने के लिए निम्न सवाल पूछता, कुत-, जैसे कि कुत्ते की दुम सीधी क्यों नहीं होती? अब बताओ इसका जवाब क्या बीरबल दे पाते? बिल्कुल शायद दे पाते। कुत्ते की दुम सीधी क्यों नहीं होती, है ना। और भी आप ऐसे बहुत सारे प्रश्न पूछ सकते हैं। मैम ने आपको क्या बताया, कुत्ते की दुम सीधी क्यों नहीं होती, ठीक है। और आप और भी बहुत सारे प्रश्न पूछ सकते हैं, है ना। दुनिया गोल होती है क्या? दुनिया चौकोर होती है क्या? और होती है तो क्यों होती है? ऐसे बहुत से प्रश्न आप पूछ सकते थे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग देखिए हमारा ग प्रश्न, ख्वाजा सरा का बस चलता तो वे बीरबल को हिंदुस्तान से निकाल देते। ये हमने पाठ में देखा ही था कि अगर उनका बस चलता तो वो बीरबल को हिंदुस्तान से बाहर निकलवा देते। अगर तुम्हारा बस चले तो तुम कौन-कौन सी इच्छाएं पूरी करना चाहोगे? अगर तुम्हारा बस, अगर आपका बस चलेगा तो आप कौन-कौन सी अपनी इच्छाएं पूरी करना चाहेंगे? देखिए सबसे पहले उत्तर क्या होगा, मैं अपने देश से गरीबी, हम जिस भी देश में रहते हैं हम अपने देश से गरीबी और भुखमरी, भुखमरी माने गरीबी और भुखमरी माने भूखमरी माने लोग भूखे ना रहें, सबका पेट भरा रहे, सबके पास भरपूर अनाज रहे खाने के लिए, ठीक है। तो मैं अपने देश से गरीबी और भुखमरी हटाकर उस दुनिया को स्व-, उसे दुनिया का स्वर्ग बनाऊंगा, है ना। मतलब अपने देश से गरीबी और भुखमरी बिल्कुल हटाकर उसको दुनिया का स्वर्ग बनाऊंगा, है ना। स्वर्ग क्या होता है स्टूडेंट? जहां बहुत खूबसूरत, जहां कोई गम नहीं होता, किसी चीज की कमी नहीं होती। तो हम अपने देश से गरीबी और भुखमरी हटाकर उसको दुनिया का स्वर्ग बनाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, अब यहां देखिए आपको क्या करना है। बस बस, तो केंद्र बिंदु कहां पे आ गया? बस पे आ गया, है ना। अब देखिए नीचे लिखे वाक्य पढ़ो। यहाँ कुछ वाक्य दिए हैं, पहले हम उनको पढ़ते हैं फिर देखते हैं आगे प्रश्न क्या है। चलिए, मैं बस में बैठकर विद्यालय जाती हूँ। मैं बस में बैठकर विद्यालय जाती हूँ। किस में बैठकर? बस में बैठकर, ठीक है। दूसरा वाक्य पढ़िए, ख्वाजा सरा का बस चलता, ख्वाजा सरा का बस चलता तो वे बीरबल को निकाल देते। यहाँ पे भी बस है बस है, लेकिन इसका मतलब, इसका अर्थ अलग है। बस चलता माने अगर उनमें, उनके ऊपर होता, माने अगर वो ये कर पाते, ठीक है, तो यहाँ पे बस का मतलब ये होता है, यहाँ पे वो वाली बस नहीं है जिसमें हम बैठकर एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तीसरा वाक्य पढ़िए, बस अब रुक जाओ। अब यहाँ पे बस का अर्थ क्या हो गया? बस अब रुक जाओ, है ना, इसके आगे नहीं, अब रुक जाओ, थम जाओ, ठीक है। उसके बाद तीसरा चौथा वाक्य पढ़िए, बस दो दिन की तो बात है, मैं आ जाऊंगी। बस दो दिन की तो बात है, मैं आ जाऊंगी। तो स्टूडेंट्स आपने देखा शब्द एक ही है, अक्षर भी सेम है, बस अब बस, लेकिन चारों वाक्यों में अर्थ अलग अलग है, है ना, अलग अलग। तो बस एक है लेकिन सब जगह अर्थ उनका अलग अलग हो गया, ठीक है, समझ गए आप। ऐसे बहुत सारे शब्द होते हैं जो एक होते हैं लेकिन हम उनका प्रयोग अलग-अलग वाक्य में करते हैं और वाक्य के हिसाब से उस शब्द का अर्थ बदल जाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ऊपर लिखे वाक्यों में बस शब्द के अर्थ अलग-अलग हैं, ये हमने वाक्य में देखा, हर वाक्य में बस का अर्थ अलग-अलग निकला, ठीक है। अब इसी तरह चल, चल शब्द से वाक्य बनाओ। अब हमें चल शब्द के वाक्य बनाने हैं और हमें कौन-कौन से प्रयोग करने हैं। पहले हम चल का प्रयोग करेंगे पहले वाक्य में, दूसरे वाक्य में हम चल चल का प्रयोग करेंगे, तीसरे वाक्य में हम चला का प्रयोग करेंगे, फिर हम चले का प्रयोग करेंगे, फिर हम चलना का प्रयोग करेंगे, चलती और चलो। तो चल के इन सारे शब्दों का हम प्रयोग करके वाक्य बना सकते हैं। चलिए देखिए कैसे बना सकते हैं। यस, तो सबसे पहले तू मेरे साथ चल, तू मेरे साथ चल, ये पहला वाक्य हो गया, ठीक है। उसके बाद चल चल का क्या वाक्य बनेगा? आज तो मैं चल चल कर थक गया, आज तो मैं चल चल कर थक गया, है ना। दोनों वाक्यों में हमने एक जगह चल का प्रयोग किया, दूसरी जगह हमने चल चल का प्रयोग किया, ठीक है स्टूडेंट्स। तीसरा वाक्य देखो, लो वह तो चला, लो वह तो चला, है ना, वो तो चल दिया, चला गया, ठीक है। फिर देखिए, अच्छा अब हम चलें, अच्छा अब हम चलें। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, हम क्या कर रहे हैं, परमिशन मांग रहे हैं, है ना, कि अच्छा अब हम चलें, ठीक है। उसके बाद देखिए, क्या तुम्हें मेरे साथ चलना है। अब ये पूछा जा रहा है, क्या तुम्हें मेरे साथ चलना है, ठीक है। अब यहां देखो, चलती ट्रेन से नहीं उतरना चाहिए। किससे नहीं उतरना चाहिए? चलती ट्रेन से, जो ट्रेन चल रही है उससे नहीं उतरना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, फिर देखिए, तुम मेरे साथ चलो, तुम मेरे साथ चलो। तो देखा आपने, यहाँ पे हमने चल शब्द का अलग-अलग वाक्यों में प्रयोग किया है और सबका अर्थ अलग-अलग निकल रहा है, है ना स्टूडेंट्स? तो आप ये वाक्य पढ़िए और आप अगर दूसरे वाक्य बना सकते हैं तो वो भी बनाइए, है ना स्टूडेंट्स? चलिए इनको आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिए और आगे बढ़ते हैं हम। यस, अब यहाँ देखिए, बड़े कहानी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ है देखो, एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है, है ना? बीरबल, अकबर ने क्या पूछा बीरबल से, ये बताओ बीरबल, इस पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा शक्तिशाली कौन है? तो बीरबल ने क्या कहा, कहा होगा? कहानी आगे बढ़ाओ, सोचो, आप सोच के बताओ कि बीरबल ने क्या उत्तर दिया होगा और आप सब मैम को कमेंट करके बताएंगे कि बीरबल ने क्या उत्तर दिया होगा। चलिए मैम अपने हिसाब से उत्तर बताती हैं कि बीरबल ने कहा होगा, गोद में बैठा हुआ छोटा बच्चा सबसे ज्यादा शक्तिशाली हुआ होता है। क्या कहा होगा बीरबल ने? गोद में बैठा हुआ, गोद में बैठा हुआ, बैठा हुआ छोटा बच्चा। कौन है सबसे ज्यादा शक्तिशाली? गोद में बैठा हुआ छोटा बच्चा। अच्छा, अब आप पूछेंगे मैम कैसे वो शक्तिशाली हुआ? तो बीरबल ने क्या उत्तर दिया होगा? बीरबल ने बोला होगा अकबर से कि जापना, अगर आपकी गोद में एक छोटा बच्चा बैठा है, है ना, तो वो जो भी मनमानी करता है वो आपको कभी-कभी मार भी देता है, कभी-कभी जिद भी करता है, कभी आपके बाल भी खींचता है, लेकिन आप उसकी सारी जिद पूरी करते हैं। क्या कभी आपने किसी छोटे बच्चे को मारा पलटकर? तो बादशाह ने बोला बिल्कुल नहीं। बीरबल ने बोला क्या आप अपने छोटे बच्चे को जब गोद में बिठाते हैं उसकी सारी जिद पूरी करते हैं? बादशाह ने बोला हाँ बिल्कुल करता हूं। तो बीरबल ने क्या बोला, फिर सबसे ज्यादा शक्तिशाली कौन हुआ? गोद में बैठा हुआ छोटा बच्चा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैम के हिसाब से बीरबल ने ये उत्तर दिया होगा, लेकिन अगर आपके दिमाग में कोई और उत्तर आता है तो मैम को कमेंट करके जरूर बताइएगा। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं। था ना सही जवाब बीरबल का? चलिए अब आगे देखिए, बीरबल की चतुराई के किस्से बहुत मशहूर हैं। सो स्टूडेंट्स, आपने बहुत सारे किस्से सुने होंगे बीरबल की चतुराई के, है ना? तो तुम भी बीरबल का एक ऐसा ही किस्सा ढूंढो जिसमें वह अपने जवाबों से सबका मुंह बंद कर देता है। तो ये आपको स्वयं करना है। बीरबल के बहुत सारे ऐसे किस्से हैं जिसमें वो अपनी चतुराई से दूसरों का मुंह बंद कर देते हैं अपने जवाबों से, अपनी चतुराई का इस्तेमाल करते हुए। तो ऐसा एक किस्सा ढूंढिए और उसे अपनी किताब में जरूर लिखिए और अपनी कक्षा में दूसरे बच्चों को सुनाइए भी। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए और नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। बीरबल की तरह बहुत से अन्य व्यक्तियों की हाजिर जवाबी के किस्से प्रसिद्ध हैं। अब बीरबल क्या थे, तुरंत उनसे जिसने भी एक प्रश्न किया वो तुरंत उसका जवाब दे देते थे। तो ऐसे और भी कई लोग प्रसिद्ध हैं जो कि बहुत अपनी बुद्धि का प्रयोग करके बड़े हाजिर जवाब थे। उनके नाम पता करो। तो ऐसा आपको कोई नाम पता है स्टूडेंट्स? बिल्कुल है। ऐसे एक हैं तेनाली रामा। कौन है? तेनाली रामा। तेनाली राम, ठीक है। तेनाली राम भी अपनी बुद्धि के लिए बड़े ही मशहूर थे। उनसे कोई अगर प्रश्न पूछता था तो वो बिल्कुल हाजिर जवाब थे, वो उसका उत्तर बड़ी जल्दी देते थे अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके। ठीक है, और कौन थे सोचिए, और थे एक लाल बुजक्कड़, है ना। लाल बुजक्कड़ भी बिल्कुल अपनी बुद्धिमानी का प्रयोग करके सही जवाब दे देते थे। लाल बुजक्कड़, लाल बुजक्कड़, ठीक है। तो तेनालीराम और लाल बुजक्कड़ दो ऐसे व्यक्ति थे जो भी बीरबल की तरह ही हाजिर जवाब थे। ठीक है स्टूडेंट्स, और भी ऐसे कई लोग हैं तो आप और उनके नाम ढूंढिए और लिखिए कमेंट में, है ना, और अपनी किताब में भी लिखिए, बुक में भी लिखिए, ठीक है, कॉपी में भी लिखिए। राइट स्टूडेंट्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ क्या है, एक और शब्द माने शब्द अर्थ। एक और शब्द नीचे लिखें, शब्दों की जगह और कौन सा शब्द इस्तेमाल हो सकता है खाली जगह में लिखें, माने ये शब्द शब्द अर्थ है। ठीक है, अब इस पूरे पाठ में कहीं ना कहीं ये शब्द प्रयोग हुए हैं, जैसे बुद्धिमान, अभिमान, संसार, मूर्ख, विश्वास, कोशिश। आपको देखना है कि इन्हीं इन्हीं के जैसे जो अर्थ निकलता है ऐसे ही शब्द आपको यहाँ पे लिखने हैं कि पाठ में क्या हम उन शब्दों का भी प्रयोग कर सकते थे क्या, मतलब हमको इनका दूसरा अर्थ लिखना है। ठीक है, तो बुद्धिमान, बुद्धिमान का अर्थ क्या हो सकता है? चतुर, है ना। जो बुद्धिमान हो उसे हम क्या बोलते हैं? चतुर। तो बुद्धिमान की दूसरी जगह, बुद्धिमान की जगह कौन, कौन सा दूसरा शब्द हम इस्तेमाल कर सकते थे पाठ में? चतुर। ठीक है स्टूडेंट्स, दूसरा है अभिमान। अभिमान का दूसरा शब्द क्या हो सकता है? घमंड करना। अभिमान करना माने घमंड करना। ठीक है, हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। उसके बाद संसार, दुनिया, संसार माने दुनिया। ठीक है स्टूडेंट्स, ये पूरा संसार, ये पूरी दुनिया। मूर्ख, मूर्ख माने बेवकूफ, जो बिल्कुल अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं करता उसे हम क्या बोलते हैं? बेवकूफ। ठीक है स्टूडेंट्स, बेवकूफ। विश्वास, विश्वास माने भरोसा, तुम मुझ पे विश्वास करो, तुम मुझ पे भरोसा करो। ठीक है, उसके बाद है कोशिश, कोशिश करो माने प्रयत्न करो, बार बार हमें प्रयत्न करना चाहिए, कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे कुछ शब्द दिए थे, उन्हीं का हमने दूसरा अर्थ माने उन शब्दों की जगह हम इन शब्दों का प्रयोग भी कर सकते हैं। जैसे बुद्धिमान का चतुर, माने दोनों का जो अर्थ है वो एक जैसा निकलता है। अभिमान घमंड, संसार दुनिया, मूर्ख बेवकूफ, विश्वास भरोसा, कोशिश माने प्रयत्न। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए आगे बढ़ते हैं, इन्हें आप अपनी कॉपीज में लिख लीजिए। यस, तो अब यहां देखिए प्रश्न क्या है, नीचे लिखे मुहावरों का इस्तेमाल तुम कब कब कर सकते हो, आपस में चर्चा करो। अब इनका वाक्य में इस्तेमाल करो। तो नीचे कुछ मुहावरे दिए गए हैं, है ना। तो पहला मुहावरा क्या है, नाक भो सिकोड़ना। ऐसे जब कोई नाक भो सिकोड़ता है ना, माने किसी भी काम को करने में आनाकानी करना, है ना, मन नहीं करना, मन से ना करना, वो क्या होता है, नाक भो सिकोड़ना। दूसरा है कलई खुलना। कलई खुलना माने पोल खुलना, सच्चाई पता चल जाना। ठीक है, तो इनका हम उत्तर वाक्य में क्या प्रयोग कर सकते हैं, नाक भौं सिकोड़ना का क्या वाक्य हो सकता है, कहीं भी बाहर जाने के नाम पर वह नहा नाक भौं सिकोड़ने लगता है। माने कहीं भी बाहर जाने के नाम पर वो नाक भौं सिकोड़ने लगता है, माने वो आनाकानी करने लगता है, मना करने लगता है। ठीक है, चलिए दूसरा वाक्य क्या हो सकता है हमारा, कलई खुलना माने पोल खुलना। चोरी की कलई खुलते ही वह धीरे से खिसक गया, माने जैसे ही उसकी चोरी की पोल खुली, कलई खुली, वह धीरे से खिसक गया, माने वो धीरे से उस जगह से चल पड़ा, निकल गया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपको दोनों मुहावरे का अर्थ समझ में आया और यहाँ हमने वाक्य भी लिख के उसका और अर्थ आपको अच्छे से समझा दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। यस स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हमारा खत्म होता है पार्ट दो, jaisa sawaal waisa jawaab का अभ्यास। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये पूरे, इस पूरे अभ्यास का Explanation आपको मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पर मिल जाएगा।
गूगल करिए, गूगल पे हमारी वेबसाइट डालिए www.magnetbrains.com, ये पेज ओपन होगा। इसमें आप क्लास फोर पे क्लिक करेंगे स्टूडेंट्स, जैसे ही आप आपकी बुक ओपन हो जाएगी और उसमें आपके पूरे चैप्टर्स शुरू से लेके जब तक हमने अभी तक पढ़ा है और जो हम आगे पढ़ेंगे वो सब आपको मिल जाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, Explanation, हर पार्ट का Explanation और फिर उसका अभ्यास, राइट स्टूडेंट्स। तो ये सब कुछ आपको मिलता है Magnet Brains पर। यहाँ पर स्टूडेंट्स आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है। ठीक है, तो अब हम मिलेंगे फिर से एक नए पार्ट के साथ। Till then bye bye, take care.